Mahindra and Mahindra ने शुक्रवार को क्वार्टर वन फाइनेंशियल ईयर 23 के परिणामों की सूचना दी, जिसमें इसका स्टैंडअलोन नेट प्रॉफिट 67 परसेंट से अधिक बढ़कर 1430 करोड़ रुपए हो गया, जबकि साल दर साल 855 करोड़ रुपए था। इसका रेवेन्यू भी एक साल पहले की तिमाही में ग्यारह हजार सात सौ पैंसठ रुपये से सड़सठ प्रतिशत बढ़कर उन्नीस हजार छह सौ तेरह करोड़ रुपए हो गया। ट्रैक्टर निर्माता ने कहा कि यह क्वार्टर वन के दौरान ऑटो और फार्म सेगमेंट के लिए अठारह हजार नौ सौ पचानवे करोड़ रुपए में अब तक का सबसे अधिक तिमाही स्टैंडअलोन रेवेन्यू दर्ज करता है। इसका फार्म इक्विपमेंट सेक्टर ट्रैक्टरों की बाजार हिस्सेदारी क्वार्टर वन फाइनेंशियल ईयर 23 के लिए बयालीस दशमलव सात प्रतिशत है, जो शून्य दशमलव नौ प्रतिशत साल दर साल की वृद्धि है। Mahindra and Mahindra ने कहा कि वह एसयूवी रेवेन्यू मार्केट शेयर में नंबर एक पर बनी हुई है। फार्म इक्विपमेंट सेक्टर ने अब तक का उच्चतम घरेलू तिमाही मात्रा और निर्यात हासिल किया है। इसके अलावा ऑटो ने अब तक की सबसे अधिक तिमाही एसयूवी पचहत्तर दशमलव चार हजार और पिकअप छियालीस हजार वॉल्यूम दिए हैं। तिमाही के दौरान Mahindra and Mahindra का ऑपरेटिंग मार्जिन ग्यारह दशमलव नौ प्रतिशत रहा। कृषि उपकरण का रेवेन्यू पिछले साल की समान तिमाही में 5,319 करोड़ रुपए की तुलना में लगभग 26 प्रतिशत बढ़कर छह हजार छह सौ नवासी करोड़ रुपए हो गया, जबकि ऑटोमोटिव रेवेन्यू 6,050 रुपीस से रुपए बारह हजार तीन सौ छह करोड़ बढ़ गया। Mahindra and Mahindra के शेयर बीएसई पर दोपहर के सौदों में ऑटो स्टॉक ट्रेडिंग के साथ उच्च स्तर से गिर गए क्योंकि क्वार्टर वन के परिणाम अनुमान से नीचे आए। Mahindra and Mahindra लिमिटेड के कार्यकारी निदेशक राजेश जेजुरीकर ने कहा, हमने ऑटो और फार्म सेगमेंट के लिए अपना उच्चतम तिमाही राजस्व दर्ज किया और क्यू एक एफ वाई तेईस में मजबूत परिचालन और वित्तीय प्रदर्शन दिया। Mahindra and Mahindra SUV revenue market share में अपना नंबर एक स्थान बनाए हुए है, जबकि एफईएस ने बयालीस दशमलव सात प्रतिशत ट्रैक्टर बाजार हिस्सेदारी के साथ अपनी नेतृत्व की स्थिति को मजबूत किया है। दो सौ तिहत्तर हजार से अधिक बुकिंग के साथ ऑटोमोटिव उत्पाद पोर्टफोलियो की मांग मजबूत बनी हुई है। scorpio_n के ब्लॉकबस्टर लॉन्च के बाद हम इस महीने के अंत में अपने बॉर्न इलेक्ट्रिक विजन के अनावरण के साथ अगले चरण को लेकर उत्साहित हैं।